नमस्कार मेरा नाम है कांशा चुखान और स्वाधत आपका Only News Nation के चैनल पर वीडियो में अंतितक जरूर बने रहें साथी देश्य और विदेश्य जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना हूँ ले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव इलहबाद यूनिवर्सिटी में मंगलवार को एक शपत ग्रहन में शामिल होने के लिए जा रहे उनका काफिला लखनो एयरपोर्ट पर पहुँचा तो वहाँ एडियम वैभव मिश्रा दलबल के साथ मौजूद थे गाड़ी से जैसे ही अखिलेश यादव नीचे उत्रे यूपी पुलस ने उन्हें सल्यूट किया पास में खड़े लखनो एडियम सिटी वैभव मिश्रा ने भी उन्हें समान देते हुए नमस्ते किया इसके बाद एडियम ने उन्हें प्लेन में जाने से रोपने की कोशिश की एक मौका यह भी आया कि अखिलेश यादव के साथ मौजूद सुरक्षा कर्मियों ने एडियम वैभव मिश्रा को जिड़क दिया वीडियो में आगे बढ़ने से पहले देखते हैं ये वाइरल दिख हाला कि इसके बावजूद वैभव मिश्रा अखिलेश को मनाने की कोशिश करते रहे इस दौरान अखिलेश यादव ने वैभव मिश्रा से एक सवाल किया जो चर्चा का विशय बना हुआ है दरसल समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव जैसे ही गाड़ी से उतरते हैं पुलिस कर्मी उन्हें सल्यूट करते हैं वहीं एडियम दाबम मिश्रा नमस्ते करने के बाद अखिलेश यादव को रोपते हुए नजर आ रहे हैं इस दोरान ACP चीफ या कह रहे हैं एक मिनट पहले बात बताईए साइड में बात कीजिए हाथ मत लगाना पहले बात करो तुम कितना पड़े लिखे हो कारण क्या है इस पूरी बात चीफ में एडियम वैभम मिश्रा से अखिलेश यादव ने सवाल किया है कि आखिलेश यादव का यह सवाल इसलिए चर्चा में है क्योंकि वैभम मिश्रा 2008 PCS बैच के टॉपर रहे हैं ऐसे में उनसे यह सवाल किया जाना अजीब माना जा रहा है इसकी वज़ा से अखिलेश यादव को सोशल मीडिया पर आलोचनाओ का भी सामना करना पड़ रहा है जानिये कौन है एडियम वैभम मिश्रा दोस्तों बता दे कि वैभम मिश्रा कताबगर जनपत की पट्टी थैसिल छेदर के गजारिया काओं के मूल निवासी है उनके पिता एसपी मिश्रा भारती सेना में वारेंट आफिसर के पतपर थे चार भाई भेनों में वैभम सबसे छोटे हैं वहाजब पान साल के ही थे तभी उनके पिता का देखान्थ हो गया था वैभम मिश्रा ने शुरवाती पढ़ाई लिखाई गजारिया के ठाकुर शाम सुंदर सिंग स्कूल और पट्टी के रामराज इंटर कॉलेज से हाई स्कूल किया उन्होंने लाल गंज के रामजोर इंटर कॉलेज से इंटरमिडियेट की पढ़ाई पूरी की इसके बादभा इलाबाद पहुंचे जहां इलाबाद यूनिवर्सिटी से दिये और पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद जे आर एक की पात्रता हासल की इसी बीच वैभव बिना कोचिंग के मदद लिये ही 2008 PCS पैच के टॉपर बने इस पूरे मामले को लेकर एडियम वैभव मिश्रा का कहना है कि हम प्रशाशन के लोग हैं हम अपने निर्णव में द्रण होते हैं और वहवार से सहल होते हैं हमें इन बातों से फरक नहीं पड़ता कि किसने क्या कहा वहाप पूर्व CM है उनका एक प्रोटोकॉल है हमें मूल रूप से इस बात से लेना देना है कि नहीं जाना देना है हमने इस बात की ट्रेनिंग ले रखी है कि कैसे आचरन करना है कैसे द्रणता दिखानी है एडियम सिटी एक पद है जिसका एक दाइत्व है उसका हम निर्वाहन कर रहे हैं उस पूरी घटना का जिक्र करते हुए एडियम सिटी वैभव मिश्रा ने बताया इलहाबाद जिला प्रशाशन की एक रिपोर्ड थी कि वहाँ शांती विवस्ता भंग हो जाएगी उस रिप कोपी टाइप होने और बनने में टाइम लगता है ऐसे में राभव मिश्रा ने उन्हें कहा कि सर आप बैठिये मैं आपको लिखित और दे रहा हूं उसके बाद लिखित आदेश दिया गया और अखिलेश यादव वहां से वापस चले था खबरती इलाबाद की जिसके पारी आलोचना हो रही है जुड़े रहे हैं ओनली न्यूज नेशन के साथ नहीं होता है